CMA intermediate के paper number 11 financial management and data analytics के सब्जेक्ट में किसी को फेल होने की जरूरत नहीं है। ये एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट मैं आपके लिए पास कर रहा हूँ, but I am really mean it. मेरा नाम है Gourav Kabra और आज आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ 60-40 Strategy, जो कि पेपर नंबर 11 के लिए बहुत ही ज्यादा रेलिवेंट है। ये Strategy आज 7 साल से मैं रन कर रहा हूँ फॉर ऑल our students, जो ये डिवाइस करती है कि आप किसी भी पेपर में फेल होने की नौबत से बचें, आप एग्जाम को क्लियर करें और हो सके तो 60 प्लस भी स्कोर करें। वो सब कैसे पॉसिबल है? By simple exercises that you can run through your brain. आप अपने पर्सपेक्टिव को थोड़ा सा बदल करके और कुछ पिन पॉइंटेड स्ट्रैटेजीज को यूज करके एग्जामिनेशन में अपने स्कोर को इजीली चेंज कर सकते हैं। ये वीडियो खास करके उन स्टूडेंट्स के लिए है जो एग्जामिनेशन में बहुत ज्यादा घबरा जाते हैं, ऐसी हालत आ जाती है कि भैया हमारे तो 40 भी नहीं आ रहे होते हैं, तो आपकी वो हालत ना हो, इसके लिए ये पूरा पूरा Strategy आपके लिए यूट्यूब पे मैं लेकर के आया हूं। पूरे वीडियो को हो सके तो लास्ट तक देखिएगा, you will definitely gain a lot of perspective here. शुरुआत करते हैं, let's get started. सबसे पहले मैं 60-40 Strategy क्या है इसको समझाना चाहूंगा, इसका बैकग्राउंड, इसके समरी, सब कुछ आपके सामने रखूंगा, but before that please hear me out और थोड़ा सा मैं जो समझा रहा हूं उस पर प्लीज गौर करना, ठीक है? और थोड़ा सा नीचे वर्किंग कर लेते हैं। तो देखो बहुत सिंपल है, अगर अपने पेपर को देखें ना तो अपना 128 मार्क्स का पेपर होता है। अगर हम FM की भी बात करें तो 128 मार्क्स का पेपर होगा। इस 128 में आपको 100 मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट करना है एंड 28 मार्क्स आपके चॉइस में निकल सकता है, करेक्ट? ठीक है। आमतौर पे एक बच्चे का पर्सपेक्टिव ये होता है कि जब वो पेपर पढ़ने लगता है तो वो इसी माइंडसेट से चलता है कि पेपर में 100 नंबर मुझे वो ढूंढना है जो मेरे से बनेगा या नहीं बनेगा पता नहीं, जो भी मुझे अटेम्प्ट करना है बेसिकली, और 28 मार्क्स का मुझे छोड़ना है। इस पर्सपेक्टिव के साथ में एक बच्चा अपना पेपर शुरू करता है एंड यही इतना सा डिमार्केशन करता है कि 100 नाम, 100 नंबर कहाँ और 28 नंबर कहाँ। बट जो वो फेल करता है रियलाइज करने में कि उसको इसके फर्दर और एक डिस्टिंक्शन करनी चाहिए और एक कैटेगराइजेशन करनी चाहिए, और वो कैटेगराइजेशन है इस 100 नंबर में पहले 40 वो कहां से लेके आएगा और बाद के 60 कहां होंगे। इसी पे ये हमारी पूरी Strategy बेस्ड आउट है। हम यहाँ 60-40 Strategy जो बना रहे हैं उसका मेन एजेंडा यही है कि हम कैटेगरी 40 को डिफाइन करना चाहते हैं अपनी जिंदगी में। ये कैटेगरी 40 आमतौर पे ऐसे टॉपिक्स होंगे जो कि इजी होंगे, जो कि एग्जाम में बहुत ज्यादा बार आते हैं और काफी मार्क्स के लिए आते हैं, एंड आप इसमें स्कोर भी कर पाओगे। अगर आपने इस कैटेगरी को अच्छे से एग्जाम में ठीक ठाक लिख दिया then there is a great chance कि आप 30 प्लस तो सिर्फ इसी कैटेगरी में स्कोर कर लोगे। अगर आपने कैटेगरी 40 में 30 प्लस स्कोर कर लिया तो फिर अगले कैटेगरी में अगर आप 30 जैसा एक एवरेज स्कोर भी स्कोर कर देते हैं, 30 एवरेज क्यों है पता है, 60 में से 30 लाना is only like scoring 50%। अगर आप इतना भी कर दोगे then you will hit 60 और more. And for those who are fearing कि नहीं भाई हमारा तो 60 छोड़ दो, पास करा दो, तो भाई आपके पास के लिए भी यही Strategy है। 40 में से आप 30 स्कोर कर दीजिए अपनी पहली कैटेगरी में, और दूसरी कैटेगरी में 60 में से 10 भी स्कोर कर दोगे तो आप एग्जाम में पास तो हो जाओगे। अब ये कैसे होगा, कैसे पॉसिबल है, इसके पीछे की क्या साइंटिफिक रीजन है, आइए उसके ऊपर गौर करते हैं। सबसे पहले मैं आपके सामने रखना चाहता हूं 60-40 Strategy का एक बैकग्राउंड। देखो, ये Strategy ना कोई मैजिक नहीं है, ये Strategy एक तरह का कैटेगराइजेशन प्लान है जहां पे हम अपने पूरे पेपर को दो ब्रॉड कैटेगरीज में डिफाइन करते हैं। पहले कैटेगरी हो गई कैटेगरी नंबर 40, इसके साथ में एक बैकअप प्लान भी आता है, वो क्या होता है मैं समझाऊंगा। एंड सेकंड Strategy है कैटेगरी नंबर 60। अगर कैटेगरी नंबर 40 की हम बात करें तो यहां पे हम उन चैप्टर्स को इनकॉर्पोरेट करना चाहेंगे जिनको हमने काफी थॉरोली प्रिपेयर किया है। ये वो चैप्टर्स होंगे जिनको हमने क्लास में अच्छे से समझा, फिर उसके बाद खुद से अच्छे से प्रैक्टिस किया, स्कैनर वगैरह सब जगह से हमने इसको प्रैक्टिस किया, और ये हम सोच के जा रहे हैं कि एग्जामिनेशन में जितना हमने पढ़ा है उसी में से एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। अगर आया तो हम यहाँ पे स्कोर करेंगे 100% की तैयारी के साथ। ये कैटेगरी नंबर 40। यहाँ पे चिंता मत कीजिए, मैं पूरे Syllabus को डिफाइन नहीं करूंगा। मैं पेपर नंबर 11 पे इसको कैसे यूज करना है वो तो बताऊंगा ही। पेपर नंबर 8 में मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, वीडियो 2 दिन पहले चैनल पे आया था, जस्ट इन केस आपने नहीं देखा तो देख लेना। ऐसे ही पेपर नंबर 12 के लिए भी बताऊंगा, पर पेपर नंबर 11 में भी मैं आपको ये बताऊंगा कि पूरे Syllabus को नहीं बल्कि इतने से Syllabus को पढ़ करके आप कैटेगरी 40 को इजीली अपने हाथ में रख सकते हैं। कैसे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा कैटेगरी नंबर 60 है जिसमें बाकी सारे चैप्टर्स आ जाते हैं। हमारा समरी देखो यही होगा कि हम कैटेगरी 40 में स्कोर करना चाहते हैं 30 प्लस, और कैटेगरी 60 में ऐसे तो हम स्कोर करना चाहते हैं 30 प्लस, लेकिन कई बच्चों के लिए यहाँ पे 30 अगर पॉसिबल नहीं भी हुआ 10 प्लस भी करोगे तो भी चल जाएगा। बट हमारा ओवरऑल ऑब्जेक्टिव है 40 प्लस लाना इन the paper. हम पेपर में फेल तो कोई हालत में नहीं हो सकते, 60 प्लस लाने का ऑब्वियसली लालच तो रहेगा ही। आइए पेपर नंबर 11 FMBDA में इसको कैसे यूज कर सकते हैं वो डिस्कस करते हैं। तो भाई यहाँ पे मैंने चैप्टर वाइज आपके लिए पूरा एक समरी बना रखा है कि कैसे कौन सी कैटेगरी में क्या-क्या आ सकता है। जैसे अगर हम कैटेगरी 40 की बात करें तो इसमें एक ही चैप्टर जिसका नाम है टूल्स फॉर फाइनेंशियल एनालिसिस, इसको आप अच्छे से तैयार कर लीजिए। इसमें topics like ratio analysis, cash flow, fund flow और comparative common size trend analysis type के टॉपिक्स हैं। ये है बहुत ही सिंपल सा टॉपिक। अगर आप इसमें अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं there is a great chance कि एग्जाम में हर तरह के क्वेश्चंस आपसे बनेंगे। इसमें आपको एग्जामिनेशन में तीन क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, question number 3A, 3B and question number 4A। इन तीनों क्वेश्चन को आप चाहें तो बड़े आराम से 21 मार्क्स के लिए तैयार कर सकते हैं। The best part is अपनी पूरी बुक में इसका एक ही मॉड्यूल है, एक ही चैप्टर है जिसको आपको तैयार करना है। इसमें टॉपिक्स हैं ratio, cash flow, fund flow और छोटे मोटे इधर उधर के मिसलेनियस टॉपिक। इनको तैयार कीजिए, 21 नंबर आपकी जेब में आ सकते हैं। और आप बोलेंगे ये कैसे पॉसिबल है? एकदम पॉसिबल है। आपने क्लास में खूब ध्यान दिया है, बस प्रैक्टिस खुद से कीजिएगा। आप बोलेंगे भैया आप करा दो प्रैक्टिस यूट्यूब पे, मैं करवा भी दूंगा तो आप इसको तैयार नहीं कर पाएंगे। आपको इसको सही मायने में तैयार करना है तो खुद लेके बैठिए स्कैनर और खुद से सवाल करना शुरू कीजिए। हाँ, कहीं अटकते हैं, डाउट्स अराइज होते हैं तो अपने faculty से पूछिए, जस्ट इन केस आप मेरे स्टूडेंट हैं मुझसे पूछिए।
अपने डाउट्स को क्लियर करते जाइए, ये इंश्योर कीजिए कि इस पूरे चैप्टर में आपके डाउट्स ना के बराबर रहें, आप गलतियां अब और ज्यादा ना करें, और एग्जामिनेशन में अगर ये क्वेश्चन आए तो आप, अगर क्या आएगा ही, तो उसमें 21 मार्क्स में से 21 आप स्कोर कर पाए। इसके अलावा कॉस्ट ऑफ कैपिटल चैप्टर को भी यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। आमतौर पे कॉस्ट ऑफ कैपिटल एक अच्छा चैप्टर है, कुछ एरियाज इसके टेक्निकल है, but otherwise this is very simple. Examination में इससे एक सिंपल क्वेश्चन देखा हुआ सवाल आने का चांस बहुत ही ज्यादा है। ऐसे में क्वेश्चन नंबर फोर बी को आप आराम से अटेम्प्ट करके सेवन मार्क्स यहाँ पे भी स्कोर कर सकते हैं। इसके अलावा एमसीक्यू कैटेगरी में पंद्रह क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें से मैं उम्मीद करता हूं कि आप कम से कम छह क्वेश्चन तो बना ही लेंगे। अगर इनको आपने ठीक से अटेम्प्ट किया तो छह क्वेश्चंस के दो दो मार्क्स करके बारह नंबर आपको एमसीक्यूज भी दे देगा। इससे आपकी फोर्टी मार्क्स की तैयारी कंप्लीट होती है। आप देख सकते हैं कैसे हुआ। तो मैंने आपको कोई बहुत ज्यादा चीजें पढ़ने के लिए नहीं बोला। I just asked you to complete this chapter which is tools for financial analysis. इसके अलावा कॉस्ट ऑफ कैपिटल को तैयार करने के लिए बोला एंड you are there. आपकी तैयारी बड़े आराम से 40 मार्क्स की हो जाएगी। कैटेगरी 40 ये है। बट मुझे पता आपके माइंड में एक क्वेश्चन हो रहा है। क्वेश्चन ये है कि सर आपने जो ये क्वेश्चंस डिफाइन किए इसमें से अगर कोई क्वेश्चन हमसे नहीं बन रहा है तो, तो एग्जाम में क्या हमारी कैटेगरी 40 फुस हो जाएगी? नहीं होगी। हमारे पास एक बैकअप प्लान है। ये बैकअप में उन क्वेश्चंस को मैंने ऐड कर रखा है कि कल को कैटेगरी 40 के कोर क्वेश्चंस में से कहीं पे भी कोई डिफॉल्टर हो जाए, कहीं पे कोई क्वेश्चन हमसे ना बने या देख के डर लग रहा है, तो आपके पास बैकअप है। उस बैकअप क्वेश्चन पे जंप कीजिए और देखिए क्या वो आपसे बन रहा है क्या। There is a good chance कि वो बन जाएगा। मैंने बैकअप में इंक्लूड कर रखे हैं chapters like dividend and capital structure. इन दोनों को इंक्लूड इसलिए किया है क्योंकि ये क्वेश्चन नंबर सेवन ए और सेवन, सेवन ए में दे, दोनों देखने को मिलते हैं। My bad, ये, ये भी ए ही होगा, करेक्ट। दोनों सेवन ए में देखने को मिलते हैं और सेवन ए में इन दोनों में से कोई एक क्वेश्चन आएगा, इजी आएगा, सात मार्क्स के लिए आप उसे प्रिपेयर करें। इसके अलावा लेवरेज को भी आप इसमें इंक्लूड कर सकते हैं, बचकाना टॉपिक है मुझे पता है। इससे सेवन बी सात मार्क्स यहाँ पे भी आप स्कोर कर सकते हैं। अब इसको हमने चौदह नंबर के लिए एक बैकअप प्लान के लिए डिसाइड किया हुआ है। आपके माइंड में ये आएगा कि यार लेवरेज तो इतना इजी टॉपिक है, इसको हम कैटेगरी ए में डाल देते हैं या कैटेगरी 40 में डाल देते हैं। डाल सकते हैं आप, मैं मना नहीं करूंगा, पर मैंने इस हिसाब से डाला आपके क्वेश्चंस को कि आप क्वेश्चन अगर अटेम्प्ट करें सेवन ए तभी आप सेवन बी को अटेम्प्ट करें, नहीं तो ना करें, करेक्ट। आमतौर पे क्वेश्चन नंबर सेवन को हर कोई अटेम्प्ट करेगा क्योंकि इससे जो तीनों चैप्टर्स हैं, whether it be capital structure और it be leverage और it be dividend decision, ये आमतौर पे सबको आते रहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन आप अटेम्प्ट करोगे ही। सो ऐसे आप कैटेगरी 40 में पकड़ो या फिर मैं इसका बैकअप पकड़ो, it's the same thing. पर मेरा ये कहना है कि tools for financial analysis, cost of capital, capital structure, dividend and leverage, इन पांचों इजी टॉपिक्स में से अगर आप 40 मार्क्स स्कोर कर लेते हैं, including 12 marks in MCQs, your FM paper is sorted here. इन सबको अटेम्प्ट करने में आपको शुरुआत के 90 मिनट्स तक लग जाए तो आप अपना समय ले सकते हैं। इनमें आपको 40 मार्क्स का स्कोर लाना है या 40 मार्क्स का अटेम्प्ट करके 30 मार्क्स का मिनिमम स्कोर लाना है। अगर आपने इतना सेल्फ डिसिप्लिन दिखाया तो देखो कितने सारे चैप्टर्स की तरफ तो आपने देखा भी नहीं और आपको डर लगा भी नहीं। जैसे कि पहला चैप्टर कैपिटल बजटिंग। बच्चे थर थर कांपते हैं इस चैप्टर से, क्योंकि इसमें कुछ एरियाज तो इजी है, पर आगे जाके भैया कुछ तो हो जाता है इस चैप्टर में। आगे जाके ये चैप्टर थोड़ा सा डरावना सा हो जाता है, बच्चों को डर लगता है, कैश फ्लो बना नहीं पाते हैं और बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। आप खुद सोचो कि आप FM के पेपर को दे रहे होंगे और आपने कैपिटल बजटिंग के क्वेश्चन पे गौर भी नहीं किया होगा तब तक, आपने देखा भी नहीं क्या आया एग्जाम में, आपके 40 मार्क्स आ चुके होंगे। This is very very good strategy and इसीलिए कैपिटल बजटिंग पे बिना देखे आपका काम हो रहा है। इंटरेस्टिंगली वर्किंग कैपिटल जैसे चैप्टर को भी नहीं देखना पड़ेगा आपको। Now, this is also very fascinating क्योंकि वर्किंग कैपिटल में भी कई एरियाज आते हैं, जैसे मैनेजमेंट ऑफ रिसीवेबल्स आता है, पेबल्स मैनेजमेंट आता है, इन्वेंट्री मैनेजमेंट आता है और वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट तो आता ही है। तो इन सारे एरियाज को भी बिना देखे, बिना इनके क्वेश्चन को अटेम्प्ट किए आप कैटेगरी 40 के बदौलत पास हो सकते हैं। सो ये भी आपको एक तरह का एक एडवांटेज पेश करता है कि यार इन दोनों चैप्टर्स की तरफ देखना नहीं है। मैंने आमतौर पे देखा है स्टूडेंट्स इन दो चैप्टर्स को लेकर के ज्यादा डर जाते हैं, बोलते हैं यार एग्जाम में हमसे कैसे होगा। लो जी आपके लिए प्लान आ गया, इन दोनों चैप्टर्स को बिना देखे भी आप अपने पेपर को अच्छे से पहले अटेम्प्ट कर सकते हैं 40 मार्क्स के लिए। अब कई बच्चे सोचे होंगे ओके भैया बोल रहे हैं कैपिटल बजटिंग और वर्किंग कैपिटल को छोड़ के जाने के लिए, छोड़ के मत चले जाना क्योंकि ये एग्जामिनेशन में 14-14 नंबर के आएंगे ही आएंगे, ये तय है। क्वेश्चन नंबर 5 आएगा कैपिटल बजटिंग से, क्वेश्चन नंबर 6 आएगा वर्किंग कैपिटल से, और आपको इनको अटेम्प्ट करना ही पड़ेगा। सो छोड़ के जाने का तो ऑप्शन ही नहीं है बंधु। यहां पे बात यही है कि पहले देखे कि बाद में देखे। आमतौर पे कैपिटल बजटिंग को पहले देखने वाला बच्चा डर जाता है। पहले आधा घंटे में अगर आपके ठीक ठाक सवाल नहीं बनते हैं ना, तो इतनी घबराहट होती है कि पूरा पेपर अपने जा पेपर के मतलब अपने पेपर के कमांड में ही नहीं रहते, या पेपर अपने कमांड में नहीं रहता, ये बोलना सही रहेगा। और यही कारण होता है कि मैक्सिमम बच्चे पैनिक करके फिर वही स्थिति होती है। कई बच्चे तो ऐसे होते हैं ना जिनको परवाह नहीं है, डेढ़ घंटे हो गए नहीं हो रहा है कुछ, चलना घर चलते हैं। और कई बच्चे ऐसे होते हैं तो दो ढाई घंटे तक खूब मेहनत करते हैं, खूब स्ट्रगल करते हैं, पर सवाल नहीं बन रहे होते हैं। एट the and सबके 40 के नीचे आते आते हैं। तो वो 40 के नीचे कैसे ना आए, उसके लिए ये एक बहुत ही कंस्ट्रक्टिव तरीका है जिसमें आप सिर्फ उन चैप्टर्स पे गौर करें जिन चैप्टर्स में स्कोर करना आसान है, आप आराम से कर सकते हैं। और यही है एसेंस ऑफ 60-40 Strategy. इसके अलावा आपको FM theory, BDA theory का भी चिंता नहीं करना, इनके लिए भी आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की जरूरत नहीं है, आप पहले 40 की तैयारी करेंगे। तो पहले 90 मिनट्स में आप इन पे फोकस ना करें, अगले 90 मिनट्स में आप इन चैप्टर्स पे फोकस करें। एंड एमसीक्यूज जो भी बाकी रहेंगे उनको आपको यहाँ पे अटेम्प्ट करना होगा एंड यहाँ पे से कवर करना होगा 74 मार्क्स का अगर आप चाहें तो। इस पूरे एसेंस में एक बात ध्यान रखिएगा कि मैं सिर्फ एक कैटेगराइजेशन टेक्निक आपको बता रहा हूं। क्या मैं आपको सेलेक्टिव स्टडी करने के लिए प्रमोट कर रहा हूं? Not at all. मैं एकदम भी नहीं कह रहा कि सेलेक्टिव स्टडी करनी है, पर नजरिया तो होना चाहिए ना पेपर को अटेम्प्ट करने का।
Now all of this strategy comes from the fact कि आपको पेपर में ना हमेशा वही देखना चाहिए कि आपको क्या आता है, रादर देन ये देखना कि आपको क्या नहीं आता। एंड ये काम आपके लिए काफी आसान होता है जब आप 60-40 Strategy का सहारा लेते हैं। 60-40 ये इंश्योर करता है कि 100 मार्क्स के पेपर को आप 40 marks first and 60 marks second की Strategy से जाएं। 40 मार्क्स में भी क्या-क्या फॉल कर सकता है मैंने ये भी डिसाइड किया आपके लिए। आप चाहें तो इसमें थोड़ा बहुत फेरबदल कर सकते हैं, that is up to you. मैंने एक बैकअप प्लान भी दिया फॉर कैटेगरी नंबर 40 कि कुछ भी हाल में, कैसे भी हालात में आपकी कैटेगरी 40 कहीं फुस ना हो जाए, इसलिए एक बैकअप प्लान भी है। एंड ये अगर आपने ठीक से इंप्लीमेंट कर दिया एग्जामिनेशन में, I am very very sure कि आप पास तो डेफिनेटली हो जाओगे, और अगर आपने ठीक ठाक पेपर अटेम्प्ट किया तो आप 60 प्लस भी लेकर के आओगे। इस Strategy को मैं पिछले 7 साल से अपने स्टूडेंट्स को समझा रहा हूं, यूट्यूब पे भी डिस्कस कर रहा हूं, सो that ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स को इसका फायदा मिले। और आप भी चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट इस Strategy के बारे में समझे, इस कैटेगराइजेशन को अच्छे से समझे, तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर से शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिएगा। बात बाकी I will see you in the next video, जिसमें यही 60-40 Strategy को मैं Management Accounting के पेपर के लिए डिस्कस करूंगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, enjoy yourself please, and please पढ़ाई करते रहिए।